वाह, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं मेरे पास तो dumper गाड़ी है। वाह बच्चों, ये यहाँ पर क्या कर रहा है? वाह, ब्यूटीफुल dumper गाड़ी। तो चलिए इसको रखते हैं यहाँ पर। और मेरे पास बहुत सारे खिलौने हैं, dumper है, गाड़ी है, इसको यहाँ पर रख देते हैं। आगे देखते हैं हमें क्या मिलता है। और वाह गाइस, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये क्या है? ये तो कार गाड़ी है। वाह, पीले कलर में कार गाड़ी बैठा हुआ है यहाँ पर। यानी कि मेरे पास बहुत सारे खिलौने हैं यहाँ पर। चलिए ढूंढते हैं खिलौने को और आपको बताते हैं। इसको यहाँ पर रख देते हैं और आगे चलते हैं। तो अरे नो, यहाँ पर भी कुछ है। क्या है, क्या है? वाह, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये तो डॉल बैठी हुई है, एक गुड़िया स्कूटी पर बैठी हुई है और ये पेड़ के नीचे क्या कर रही थी? ओ नो, शायद यहाँ पर ये बैठी हुई थी। तो चलिए इसको भी यहाँ पर रखते हैं और आगे चलते हैं। आगे हमें क्या मिलता है, क्या मिलता है? वाह, एक और कार हमें मिल चुका है। रेड कलर का कार मिल चुका है बच्चों, आप लोग देख सकते हैं ये तो कार है। वाह, oh no, nice nice car. चलिए इसको भी यहाँ पर रखते हैं और आगे चलते हैं। आगे हमें क्या मिलता है? अरे वाह वाह, यहाँ पर देख सकते हैं ये क्या है? ये तो मोटू है। ये यहाँ पर पेड़ के नीचे क्या कर रहा है? और चलिए इसको भी यहाँ पर शायद ये बैठा हुआ था, यानी कि यहाँ पर ये आराम कर रहा था। इसको भी हम यहाँ पर रखते हैं और आगे ढूंढते हैं आगे हमें क्या मिलता है, क्या मिलता है। और ये क्या है? ये तो Tractor गाड़ी है। वाह, ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल Tractor गाड़ी है, आप लोग देख सकते हैं बच्चों। वाह, इसमें तो बहुत ही नीले कलर में Tractor मेरा बना हुआ है। और सभी यानी कि बहुत सारे हमारे पास खिलौने पेड़ के नीचे छुपे हुए हैं। Tractor है, जेसीबी है, कार है, dumper गाड़ी है। आगे चलते हैं, आगे हमें क्या मिलता है? वाह, जेसीबी, ब्यूटीफुल जेसीबी, आप लोग देख सकते हैं। मिट्टी उठाते हैं इसको। ओ नो, वाह नाइस, मिट्टी उठा लिया और इसको हम मिट्टी के साथ यहाँ पर रख देते हैं इस बाल्टी के अंदर। तो चलिए मेरे पास बहुत सारे खिलौने मिल चुके हैं। आगे क्या? अरे ये क्या? वाह, ये तो हवाई जहाज है, aeroplane है। वाह, सुन आप लोग देख सकते हैं ये क्या है? हवाई जहाज है बच्चों, आप लोग देख सकते हैं। इसे इंग्लिश में aeroplane कहते हैं। वाह, ब्यूटीफुल aeroplane. इसको यहाँ पर रखते हैं। मेरे पास बहुत सारे खिलौने मिल चुकी है बच्चों। आगे चलते हैं तो वाह, मोटरसाइकिल हमें मिल चुका है। एक और गाड़ी, एक और व्हीकल हमें मिल चुका है। ये आप लोग देख सकते हैं मोटरसाइकिल भी हमें मिल चुकी है। इसको भी यहाँ पर रखते हैं। आगे चलते हैं बच्चों, आगे हमें क्या मिलता है? ओ नो, एक और हमें खिलौना मिल चुका है। ये क्या है? वाह, सीएनजी ऑटो है, ऑटो गाड़ी हमें मिल चुका है।
वेरी नाइस ऑटो गाड़ी आप लोग देख सकते हैं, ये भी हमें मिल चुका है ऑटो गाड़ी। और इसे भी हम यहाँ पर रखते हैं, आगे चलते हैं। और वाह, ये देखो मेरे पास तो वाटर प्रूफ यानी कि यहाँ पर खिलौने सभी फंसे हुए हैं। इसे हमें एक एक करके निकालना होगा बच्चों, नहीं तो ये सारे के सारे इस पानी में डूब जाएंगे। तो चलिए पहले हम शेर को निकालते हैं। वाह, आप लोग देख सकते हैं हमारा शेर पानी से बाहर आ चुका है और वहाँ पर देख सकते हैं इन्होंने काफ़ी ज़्यादा पानी पी रखी थी। आगे हम निकालते हैं dumper गाड़ी को निकालते हैं क्योंकि ये भी अंदर चला जाएगा। ओ नो, चलिए इसको भी हम बाहर निकाल लिए, इसे भी यहाँ पर रख देते हैं। आगे हमें बहुत सारे खिलौने को निकालना होगा। जिराफ को निकालते हैं। वाह, जिराफ को निकालते हैं क्योंकि ये डूब जाएगा। इसको dumper के ऊपर में रखते हैं। और आगे हम कौन से खिलौने को निकालते हैं। वाह, यहाँ पर तो कार भी फंसा हुआ है, इसे भी हमें निकालनी होगी, नहीं तो ये भी डूब जाएगा। और इसे भी हम ऊपर निकाल लिए हैं बच्चों, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। और इसे भी यहाँ पर रख देते हैं। ये क्या है? ये तो भेड़िया है। वाह, ब्यूटीफुल। बहुत सारे खिलौने इस पानी के अंदर डूब चुके हैं और भी हम आपको निकालने वाले हैं। मोटरसाइकिल को भी निकाल देते हैं, मोटरसाइकिल यहाँ रख देते हैं। और अब कौन आएगा, अब कौन आएगा? हिरन को निकालते हैं। वाह, हिरन तो मेरे हाथ में आ चुकी है। हिरन को अंदर से निकालते हैं और इसे भी बाहर में रखते हैं। ब्यूटीफुल हिरन है, आप लोग देख सकते हैं बच्चों। और इसी के साथ लास्ट मेरा शायद गाय बचा हुआ है। वाह, गाय तो डूब चुकी है, इसे निकाल लिए और इसे भी ऊपर रख देते हैं। सारे खिलौने को हमने निकाल लिया बच्चों।